हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने ही चैनल SMII पे। आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं GKP printing and packaging limited के स्टॉक की। इस स्टॉक में आज फिर लोअर सर्किट लग चुका है। अब इस स्टॉक की जो प्राइस है वो 20.80 देखने को मिल रही है। तो बहुत ही बीरेश ट्रेंड्स इस स्टॉक में चल रहे हैं, क्योंकि ये जो स्टॉक है अपनी हाईएस्ट लेवल से बहुत ही बड़ी गिरावट शो कर चुका है। कंटिन्यूसली लोअर सर्किट ही लग रहे हैं, ऐसे लग रहा है जैसे ये स्टॉक ज़ीरो तक पहुंच जाएगा। लेकिन आइए आज का इसका TECHNICAL DATA कुछ स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि आने वाले टाइम में क्या इस स्टॉक में कोई स्टेबिलिटी के चांसेस दिख रहे हैं। तो आइए आज का डाटा एक बार चेक कर लेते हैं, लेकिन एंड तक जरूर आप हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो, पहले इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं, इस स्टॉक का आप पहले चार्ट का पैटर्न देख लेते हैं। तो लास्ट फाइव इयर्स में अब इस स्टॉक में 61% की रैली देखने को मिल रही है। एक टाइम पे इस स्टॉक में मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिल रहे थे, लेकिन आजकल इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी गिरावट हुई है। यहाँ पे आप देखो स्लोली स्टेडली इस स्टॉक में कैसे रिकवरी देखने को मिली थी, ग्रोथ देखने को मिली थी, लेकिन सडनली इस स्टॉक में क्या हुआ, इस स्टॉक में इतनी बड़ी गिरावट आ गई। तो दोस्तों जो penny stocks हैं वो ऐसे ही गिरते हैं, कई बार उनमें बहुत ही जल्दी रैली भी देखने को मिल जाती है। तो ये जो स्टॉक है ओवर वैल्यूएशन जोन में चले जाते हैं, तो फिर क्या होता है, इनमें आपको बड़ी गिरावट देखने को मिलती है। तो इसीलिए हम आपको कहते हैं यदि आप रिस्क नहीं ले सकते हो तो पेनी स्टॉक से दूर रहें। और भी STOCK MARKET में बहुत ज़्यादा स्टॉक्स आपको मिल जाएंगे, अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स मिल जाएंगे, लार्ज कैप कंपनी के स्टॉक्स मिल जाएंगे। वहाँ पे आपका पैसा जो है धीरे धीरे बढ़ता है, रिटर्न्स भी धीरे धीरे ही मिलते हैं। ऐसे नहीं है कि सडनली आपको 200%, 400% और 1000% के रिटर्न्स मिल जाएंगे, लेकिन वहाँ पे इतना बड़ा डाउनफॉल देखने को नहीं मिलता है, इतनी बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देखो कितने शॉर्ट टर्म पीरियड में नियरली वन मंथ के अराउंड ही इस स्टॉक में कितनी बड़ी गिरावट जो है वो हो चुकी है। 200 के लेवल के ऊपर ये trade कर रहा था, तो अब ये जो स्टॉक है ट्वेंटी रुपीज़ पर गिर चुका है और आप देख सकते हो टेन टाइम से भी ज़्यादा गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल गई है। तो यदि इसका स्टॉक का अब हम इंपॉर्टेंट लेवल देखें तो 16 के अराउंड इस स्टॉक का अब सपोर्ट लेवल देखने को मिल सकता है। तो आने वाले टाइम में आपको 15 से लेके और 16 के बीच में जरूर फोकस करके रखना चाहिए। यदि ये को ये स्टॉक इन लेवल के बीच में कोई भी स्टेबिलिटी शो करता है तो ये एक अच्छी इंडिकेशन होगी, तो ये स्टॉक फिर आपको स्टेबलाइज होता दिख सकता है नियर this price. लेकिन आइए आज का TECHNICAL DATA भी स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि आज का डाटा क्या कह रहा है। अभी भी इस स्टॉक में कोई भी बायर नहीं मिल रहा है, तो हर कोई इस स्टॉक में सेलिंग करना चाह रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेल की क्वांटिटी कितनी हाई है, Four lakh forty nine thousand four hundred ninety three की सेल की क्वांटिटी है। बहुत ही हैवी सेलिंग की क्वांटिटी यहाँ पे देखने को मिल रही है, लेकिन आगे बायर कोई नहीं है, माल कोई नहीं उठा रहा है, कोई भी बायर नहीं है, इसीलिए ही इस स्टॉक में गिरावट चल रही है। तो क्लियरली ये स्टॉक एक रिस्की स्टॉक है, क्योंकि कई बार क्या होता है इसमें अपर सर्किट लगते हैं, तो अपर सर्किट में क्या होता है बायर मिल जाते हैं, सेलर नहीं मिलते हैं, लेकिन कई बार सेलर मिल जाते हैं तो बायर नहीं मिलते हैं। तो इस तरह के स्टॉक से आपको दूर ही रहना चाहिए, अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स और लार्ज कैप कंपनीज में INVESTMENT करनी चाहिए। यदि इसकी आप आज की डिलीवरी की पोजीशन देखें तो आज आप देख सकते हो इलेवेंथ अक्टूबर 2022 को टेन ट्वेंटी फाइव पी एम पे इस स्टॉक में जो क्वांटिटी ट्रेडेड है वो 16,558 की है, जबकि डिलीवरेबल क्वांटिटी भी सेम ही है। तो यहाँ पे 100% कम्युलेशन भी देखने को मिल रही है, ऊपर बायर कोई नहीं है, नीचे आपको जो है 100% कम्युलेशन भी दिख रही है, तो कोई ना कोई यहाँ पे माल भी उठा रहा है। तो इसका मतलब है आने वाले टाइम में ज़रूर इस स्टॉक में कुछ ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिलेगा, क्योंकि जो penny stocks होते हैं ना दोस्तों, वो क्या होते हैं, वो ऑपरेटर्स की तरफ से भी कंट्रोल होते हैं, तो ऑपरेटर भी इनको कंट्रोल करते हैं, और इसलिए आपको इस तरह की गेम से बचना चाहिए, इस तरह के स्टॉक्स में INVESTMENT के लिए बचना चाहिए। नीचे यहाँ पे बाइंग भी देखने को मिल रही है, लेकिन ऊपर बायर कोई नहीं है मार्केट डेप्थ में, तो यहाँ पे भी आपको जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम दिख रही है, तो अंदर खाते कुछ ना कुछ चल रहा है। यदि इसका वॉल्यूम का एनालिसिस करें, वन मंथ का एवरेज वॉल्यूम देखो टू लाख का है, कंटिन्यूसली इसके वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिली है। वन मंथ का एवरेज वॉल्यूम टू लाख का है, तो वन वीक का एवरेज वॉल्यूम देखोगे थर्टी के का है, जबकि येस्टरडे कल का वॉल्यूम ट्वेंटी वन के का है, और आज इस स्टॉक में अभी तक सेवनटीन के के अराउंड वॉल्यूम देखने को मिला है। तो वॉल्यूम में कंटिन्यूसली गिरावट चल रही है। तो यहाँ पे इसीलिए गिरावट है क्योंकि आगे कोई बायर कोई नहीं है, बायर बहुत ही कम है। जब कोई स्टॉक में कोई बायर नहीं मिलता है तो उस स्टॉक में आपको ज़रूर वॉल्यूम में भी रिडक्शन देखने को मिलती है, वॉल्यूम रिड्यूस हो रहा है। क्यों, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ नोट करने वाली है, हंड्रेड परसेंट अकमुलेशन जरूर हो रही है, कोई ना कोई यहाँ पे माल जरूर उठा रहा है, अंदर खाते कोई ना कोई माल उठा रहा है। तो दोस्तों क्या होता है, stock market में ऐसा ही होता है, जो रिटेलर है उसको फंसाया जाता है। उसको पहले क्या दिखाया जाता है कि जो स्टॉक बहुत ही मल्टी बैगर है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स देगा, तो वो स्टॉक जल्दी रैली कर जाता है, तो लोग भी उसके पीछे भागने लगते हैं। स्पेशली जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं वो उन स्टॉक्स के पीछे भागते हैं, तो फिर क्या होता है वो हायर लेवल पे फंस जाते हैं, तो फिर उस स्टॉक में लोअर सर्किट लगने शुरू हो जाते हैं, तो वो अपना माल नहीं सेल कर पाते हैं। तो इसलिए इस तरह के स्टॉक्स में आपको बचने की ज़रूरत है। यदि आप इस तरह के स्टॉक में रिस्क लेना चाहते हो तो आपको अपना रिस्क प्रोफाइल ज़रूर स्टडी कर लेना चाहिए और किसी से बोरो, पैसा बोरो करके इस तरह के स्टॉक्स में नहीं लगाना चाहिए, नहीं तो आप बिल्कुल डूब जाओगे, आपका पैसा डूब जाएगा। तो इसलिए इससे बचने के लिए आप थोड़ा लॉन्ग टर्म का हॉरिजॉन लेके चलें and be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. जब लोग किसी स्टॉक के पीछे भाग रहे हैं तो आप उसके पीछे भागना बंद कर दें, लेकिन जब कोई लोग किसी स्टॉक में सेलिंग कर रहे हैं तो आप उस स्टॉक को बाई कर सकते हो। तो अब जैसे ही इस स्टॉक में कोई स्टेबिलिटी आएगी तो वो एक मौका होगा इस स्टॉक में एंट्री बनाने का, लेकिन आप लमसम इन्वेस्टमेंट ना करें। आपको क्या करना होगा, आपको सिप के थ्रू ही इस स्टॉक में इंटर करना होगा, धीरे धीरे करके अकमुलेशन करते रहना होगा और लॉन्ग टर्म के लिए बने रहना होगा। फिर ही आप इस स्टॉक में अपना लॉस रिकवर कर पाओगे, जहां आप इस स्टॉक में जो है वो प्रॉफिट बना सकोगे। अदरवाइज यहाँ पे क्या होगा, बहुत ही बड़ी वॉलेटिलिटी और रिस्क भी देखने को मिल रहा है। एंड में हम आपका thanks कहते हैं दोस्तों। फिर भी हम आपको इस स्टॉक पे कंटिन्यूसली कवरेज करके बताते रहेंगे कि आने वाले टाइम में इस स्टॉक में क्या हो सकता है। तो एंड में thanks again, आपको एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।